पिछड़ों की आबादी जानते हो आप लोग? देश में पिछड़े कितने हैं? कोई जानता है? 85 तो नहीं है। कोई कोई 23 कह रहा है, कोई 85 कह रहा है, कोई 60 कह रहा है, कोई 70 कह रहा है, कोई 80 कह रहा है, 100% कोई कह रहा है। मगर सच्चाई यह है कि आपको नहीं मालूम पिछड़े कितने हैं, नहीं मालूम, दलित कितने हैं नहीं मालूम, आदिवासी कितने हैं नहीं मालूम, जनरल कास्ट के कितने नहीं मालूम, माइनॉरिटी कितने नहीं मालूम। बात भागीदारी की होती है। सब लोग कहते हैं भागीदारी मिलनी चाहिए, मगर अगर आपको यही नहीं मालूम कि कौन कितने हैं तो भागीदारी कैसे होगी? सवाल ही नहीं उठता। 50% पिछड़े हैं तकरीबन कहा जाता है, कोई जानता नहीं है, मगर तकरीबन 50% पिछड़े हैं। तकरीबन 8% आदिवासी हैं, 15% दलित हैं, 15% माइनॉरिटी है। कितना बनता है? 50, 15 और 15, 30, 80 हो गए। 8 कितने हुए? तो तकरीबन 90% हिंदुस्तान की आबादी या आदिवासी है या दलित है या पिछड़ा है या माइनॉरिटी है, और उसमें आप 5% जनरल कास्ट के गरीब लोग जोड़ दो, 95% मान लो। अब मैं आपसे सवाल पूछता हूं, ये जो मीडिया वाले हैं इनमें 90% के कितने? मीडिया के मालिकों की लिस्ट निकालो, मैंने निकाली है, उसमें आपको एक पिछड़ा नहीं मिलेगा, एक दलित नहीं मिलेगा, एक आदिवासी नहीं मिलेगा। 90% का आपको वहां कोई नहीं मिलने वाला। कभी आपने मीडिया को किसानों के बारे में बोलते हुए देखा है? क्यों नहीं? किसान की नहीं बोलते, गरीबों की नहीं बोलते, मजदूरों की नहीं बोलते, महंगाई की नहीं बोलते। जब बीजेपी एमएलए खरीदती है तब नहीं बोलते। क्यों नहीं बोलते? गोदी मीडिया नहीं, ये आपके हैं ही नहीं, ये 90% के हैं ही नहीं, ये 5% के हैं।
मैं इनकी बात नहीं कर रहा हूं जो रिपोर्टर हैं, इनको तो मतलब सैलरी से बांध के रखा हुआ है, ये कुछ नहीं कर सकते। मैं इनके मालिकों की बात कर रहा हूं, इनके मैनेजमेंट की बात कर रहा हूं।